13.0.3 का एक लेटेस्ट इंडियन अपडेट जो कि साइज में ओनली ऑन बहुत स्मॉल देखने को मिलता है, जो कि 64 MB है, रोल आउट होना शुरू हो चुका है। और इसे इंस्टॉल किए हुए यानी अपडेट किए हुए हो गए हैं एक से दो दिन। और यहाँ पे क्या कुछ मुझे देखने को मिला वो सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ करने वाला हूँ शेयर, इसलिए लास्ट तक जरूर वॉच करना। ये एक स्मॉल पैकेज है तो बड़ा तो चेंज होने वाला नहीं है, लेकिन एक्चुअली में सिस्टम ऐप अपडेट और बाकी चीज़ों में क्या बदलाव देखने को मिलता है वो इस वीडियो में आपको पता चलेगा। और अगर आप एक रेडमी के नोट 11 डिवाइस के यूजर्स है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जो कि मेरा एक सेकंड चैनल भी है, ताकि आपको अपडेट, ऑफिशियल रिलीज और साथ ही साथ कस्टम रोम से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मिलता रहे। फोर जी बी के अंदर तो एनिमेशन आना भाई एक सपना हो गया है, ये आने वाला है नहीं। और सिक्स जी बी वाले कई सारे ऐसे डिवाइसेस हैं जिनमें भी ये चीज़ें हटाई जा रही है। तो आप बताना कि अगर आपके पास रेडमी का नोट 11 का सिक्स जी वाला डिवाइस है तो उसमें एनिमेशन देखने को मिल रहा है या नहीं लॉकिंग अनलॉकिंग का, क्योंकि यहाँ पे फोर जी बी में से बिल्कुल ही गायब कर दिया गया है। साथ साथ यहाँ पे ब्लर प्रीव्यू तो हटा हुआ है ही, और कुछ लोग इसके बारे में भी कंप्लेन कर रहे थे कि भाई हमारा सिक्स जी बी है उसमें भी ये ब्लर देखने को नहीं मिलता, तो इस अपडेट में आप जरूर चेक करना। इसे आप सिंपली हटा सकते हो, बस एक थीम अप्लाई करना, उसके बाद आपका काम हो जाएगा। बट आप बताना कि क्या नॉर्मली आपका होता है या नहीं। और फन मैक्स तो भाई यहाँ पे कॉपीराइट हो चुका है Xiaomi का, क्योंकि जब भी OTA update आता है ना, आप इसे अनइंस्टॉल मार दो, ये दोबारा आपके फ़ोन के अंदर इंस्टॉल हो जाता है। तो हर बार आपको इसे अनइंस्टॉल है जो करना पड़ेगा। यानी OTA update के साथ यहाँ पे ऐप प्रमोशन भी चालू कर दिया है Xiaomi ने, जो कि पहले ऐसा नहीं था। साथ ही साथ यहाँ पे आप देख सकते हो जिली और मोज वगैरह सब कुछ आ गए हैं, जो कि मैंने डिलीट कर रखा था। तो ये चीज़ आप चेक करना कि क्या आप में भी आया या नहीं। नहीं आया तो अच्छी बात है, क्योंकि ये रीसेट करने के बाद ही है जो आ रहे हैं फ़ोन के अंदर। गला थोड़ा ख़राब हो गया है ट्रेवलिंग की वजह से, एडजस्ट करना। बाकी अगर यहाँ पे हम आते हैं अपने अबाउट फ़ोन के अंदर, तो आप देखो यहाँ पे 13.0.3 है और ये भी स्टील पायलट टेस्टर के लिए पब्लिक रूप से सभी को नहीं मिला है। तो मैं भी जब तक ये वीडियो आप वॉच करोगे जब तक शायद ये आपको मिल गया होगा, नहीं मिला है तो थोड़ा सा वेट कर लेना, जल्दी मिल जाएगा। जहाँ पे आप देखोगे कि All स्पेक्स के अंदर Android12 देखने को मिलता है, 11 मंथ का सिक्योरिटी पैच है। और यहाँ पे आप देखोगे कोड लिखा हुआ है SGCINXM, जो कि इंडियन यूजर्स के लिए है। जहाँ पे मेरे पास फोर जी डिवाइस है जिसमें वन जी बी एक्स्ट्रा रैम आपको देखने को मिल जाता है। बैक आने के बाद वही सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। लेकिन जब भी आप यहाँ पे अपडेट करोगे कुछ सिस्टम के ऐप्स के अपडेट आपको नजर आएंगे, जिनमें से मैंने कई सारे कर लिए हैं, तो आप भी अपडेट कर लेना, क्योंकि कई बार सिस्टम के ऐप्स के अपडेट की वजह से आपको कुछ नया चेंज देखने को मिलता है। साथ साथ यहाँ पे गूगल का सिक्योरिटी पैच भी यहाँ पे नवंबर का आ गया है इस डिवाइस के लिए, तो आप भी इसे एक बार चेकआउट जरूर करना है, क्योंकि मैंने अपडेट है जो किया है। बाकी इधर सेटिंग की बात करें ना, तो इनमें आपको कोई भी बदलाव देखने को नहीं मिलता, सब कुछ पहले जैसा ही। और हाँ, स्मूथनेस तो ठीक ठाक मुझे लगी, ऐसा नहीं है कि लैग वगैरह आ रहा है, तो यहाँ पे इस चीज़ें सही लगी। बट नया की बात करें तो ऐसा कुछ भी मुझे नया देखने को नहीं मिला, जो कि मैं कहूँ कि भाई हाँ ये काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें ऐड की गई है, ऐसा कुछ भी नज़र नहीं आता।
लेकिन सिस्टम के ऐप्स के अपडेट करने के बाद हमारा जो सिक्योरिटी है ऑटो अपडेट होकर चला जाता है, जो कि 7.2.1.22 वगैरह है, जिसका मैंने कुछ दिन पहले ही सिस्टम ऐप अपडेट के वीडियो में आपको प्रोवाइड किया था और बताया था कि अपडेट करना है तो करो, अदरवाइज कुछ दिनों में ये आपको मिल जाएगा। तो भाई रेडमी की नोट 11 है जिसको तो ये मिल चुका है और इसे अपडेट करने के बाद एक चेंज आता है जो कि चाइना और ग्लोबल दोनों के अंदर अब सेम कर दिया गया है। वो ये कि जब भी आप बैटरी के अंदर जाते हो यहाँ पे, तो आपको यहाँ पे टेम्परेचर के अंदर पहले नंबर देखने को मिलता था, परसेंटेज देखने को मिलता था, इसे हम नाम में चेंज कर देगा, जैसे कूल, वार्म और बाकी अदर चीज़ें। तो ये चीज़ भाई ऑफिशियली आ चुकी है और पता नहीं है कब तक ठीक करते हैं, फिर जानबूझ के इसे ऐड किया जा रहा है, ये अभी तक श्योर नहीं है। साथ ही साथ अगर हम बैक ओर आते हैं तो आपको पता होगा कि पिछले टाइम स्क्रीन ऑन टाइमिंग को रिमूव किया गया था हमारे नोट 11 और पोको M2 Pro के अंदर से, चाहे वो ग्लोबल का हो या फिर इंडिया का हो। तो यहाँ पे आप स्टिल नोटिस करोगे कि यहाँ पे कोई भी स्क्रीन ऑन टाइमिंग का आपको एप्लीकेशन देखने को नहीं मिल रहा है, जो कि ये स्टिल बग है जो कि फिक्स नहीं किया गया। अब मुझे ये समझ में नहीं आ रहा कि ये लोग इसे बग मान रहे हैं Xiaomi वाले या फिर जानबूझ के दिए जा रहे हैं और हम लोग बग मान रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे भाई हमारे telegram के ग्रुप एडमिन ने भाई बात करी थी और उनका कहना है भाई Xiaomi का कि भाई एक बग है जो कि जल्दी फिक्स हो जाएगा, बट अभी तक स्टिल ये फिक्स नहीं हुआ। और जैसे मैं यहाँ पे सिक्योरिटी ऐप को अनइंस्टॉल करता हूँ और दोबारा जाता हूँ यहाँ पे, तो आप नोटिस करोगे कि यहाँ पे आप देखोगे एट परसेंटेज आ चुका है। और बैक की ओर आने के बाद अगर हम यहाँ पे चेकआउट करते हैं तो आप यहाँ पे देखोगे कि यहाँ पे हमारा स्क्रीन ऑन टाइमिंग स्टिल अभी भी देखने को नहीं मिला, यानी मिसिंग है, जो कि भाई एक्चुअली में रिमूव किया गया है। और अगर मैं फिर से यहाँ पे अपने सिस्टम ऐप अपडेटर पे आता हूँ तो यहाँ पे सिक्योरिटी ऐप का अपडेट मुझे नज़र आ जाएगा, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो गेट ऐप के अंदर है जो आ चुका है। तो इस तरीके से भाई ये ऑफिशियली तो प्रोवाइड किया गया है, लेकिन यहाँ पे छोटी मोटी कमियाँ भी देखने को हमें मिल जाती है। कैमरे की बात करें तो Camera पहले जैसा ही काम कर रहा है, इसमें कोई भी मुझे दिक्कत वगैरह नहीं आया है। लेकिन गैलरी अपडेट होने के बाद मुझे कुछ यहाँ पे इंप्रूवमेंट और स्मूथनेस ज़्यादा देखने को मिल गया है। और जब भी आप कोई वीडियो को इस तरीके से एडिट करने जाते हो तो ये छोटा सा फाइल को डाउनलोड करता है। उसके बाद यहाँ पे एक प्रो का साइन देखने को मिलता है, जो कि वन डे पहले ही मैंने आपको प्रोवाइड किया था सिस्टम ऐप अपडेट वाला वीडियो, आपने नहीं चेक किया होगा तो चेक कर लेना। उसमें मैंने सेम गैलरी जो बताया था और ये देखो फाइनली यहाँ पे जो आ चुका है, जहाँ पे गैलरी के अंदर आप वीडियो को एडिट कर सकते हो, अलग अलग फिल्टर्स लगा सकते हो, अलग अलग यहाँ पे एनहेंसमेंट डाल सकते हो, कैप्शन डाल सकते हो और साउंड ट्रैक वगैरह भी है जो ऐड कर सकते हो। तो काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पे इंप्रूवमेंट कर दिया गया हमारे गैलरी के अंदर, जिसके लिए आपको थर्ड पार्टी किसी भी वीडियो एडिटर पे जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ये चीज़ मुझे यहाँ पे रियली में काफ़ी ज़्यादा सही लगा है। बाकी यहाँ पे वही आपको नॉर्मल से विजर सपोर्ट मिल जाते हैं, जो कि एक्चुअली में ज़्यादा ऐड नहीं किए गए हैं, और गूगल का डायलर वगैरह आपको देखने को मिलता है। और थीम स्टोर भी मैंने अपडेट कर लिया है, बट इसका लुक अभी भी स्टिल थोड़ा सा ओल्ड देखने को मिला है, जो कि ऑटो आने वाले टाइम में अपडेट हो जाएगा। और लो भाई हो गया, अभी जस्ट पहले थोड़ा सा डिफरेंट था, अब यहाँ पे थोड़ा डिफरेंट आपको देखने को मिल रहा है। तो कई बार कुछ ऐसे लुक्स होते हैं ना जो कि सर्वर की तरफ से लॉक किए रहते हैं, जो कि आपको टाइम के अनुसार अनलॉक होता हुआ है जो नजर आएगा, जो कि अभी स्टिल मुझे यहाँ पे देखने को मिला। अब आते हैं हम यहाँ पे इसके परफॉर्मेंस टेस्ट रिजल्ट के ऊपर कि क्या कुछ कैसा देखने को हमें मिलता है। तो ये है हमारा अनटू स्कोर, जो कि मुझे काफ़ी अच्छा खासा लगा है और पहले वाले अपडेट से भी ये मुझे इंप्रूव लग रहा है। अनदर यहाँ पे है हमारा गीकबेंच, जो कि ये भी काफ़ी सही है, कोई कमी की बात नहीं है।
और 100 पे डालने के बाद ये है हमारा सीपीयू टोटल जो कि 95 का गया है, काफ़ी अच्छा खासा है। और अनदर यहाँ पे मैंने भाई इसे गेम टर्बो में ऐड किया तो उल्टा ये 93 आ गया, यानी इस बार का जो रिजल्ट है वो विदाउट गेम टर्बो के काफ़ी अच्छा है और गेम टर्बो में थोड़ा थोड़ा सा यहाँ पे डाउन हो जाता है, जो कि पिछले अपडेट के कंपेरिजन में थोड़ा सा मुझे वीकनेस लगा है, क्योंकि पिछले अपडेट चाहे आप विदाउट गेम टर्बो करो या फिर गेम टर्बो का यहाँ पे टेस्टिंग काफ़ी अच्छा रिजल्ट आता था, बट इस बार थोड़ा सा मुझे उल्टा देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे मैं कहूँगा कि हल्का सा डाउन साइड फील हुआ है। और चार्जिंग स्पीड आप देख सकते हो 21 मिनट में जो 39% चला जाता है, जो कि ये भी मैं कहूँगा कि ओवरऑल काफ़ी सही स्पीड आपको नज़र आता है। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पे जो देखने को मिलती है। और ये देख सकते हो सारे सिस्टम के ऐप्स के अपडेट जो कि मुझे यहाँ पे देखने को मिले थे करीब वन जीबी के आसपास का, और जो OTA update मिला वो ओनली ऑन 64 का। तो यहाँ पे काफ़ी अच्छे तरीके से और काफ़ी डिफरेंट तरीके से हमें अपडेट प्रोवाइड किया जाता है, जिसकी वजह से हमें कई बार काफ़ी डिफरेंट चेंजिंग देखने को मिलती है और कई बार कुछ भी देखने को नहीं मिलता। तो ये एक ओवरऑल अपडेट था हमारे Redmi के Note 11 इंडियन यूजर्स के लिए। आप कमेंट करके बताना कि ये अपडेट आपको मिला या नहीं। अगर नहीं मिला तो थोड़ा सा वेट करो, आपको जल्दी मिल जाएगा और आप इसे अपडेट ईजी से कर पाओगे। लेकिन ये डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आपको भाई अपडेट करना है या नहीं। और मैं आपको सजेस्ट करूंगा भाई जब भी कोई सिक्योरिटी पैच वाला अपडेट आता है ना, कर लिया करो, जिससे आपके फ़ोन के सिक्योरिटी है वो थोड़ा सा बेटर होते रहता है, अपडेट होते रहता है, जिससे डेटा लीक और बाकी चीज़ों के भाई जो खतरे हैं ना वो थोड़े डाउन हो जाते हैं। और हाँ, एक चीज़ यहाँ पे मेंशन मैं करना भूल गया, वो है हमारा नोटपैड। ये भी यहाँ पे ऑटो अपडेट हुआ है सिस्टम ऐप अपडेट की वजह से, जिसकी वजह से यहाँ पे एक फोल्डर का नया ऑप्शन आपको देखने को मिलता है, जिसका भी वीडियो मैंने सिस्टम ऐप अपडेट में काफ़ी टाइम पहले आपको जो दे दिया था। तो ये भी चीज़ें यहाँ पे आपको दिखाई देती है। जिस तरीके से आप यहाँ पे कोई भी चीज़ें फोल्डर क्रिएट करते जाते हो ना, ये आपको है जो टॉप पे देखने को यहाँ पे मिलता है, जैसे कि आप यहाँ पे जो देख पा रहे हो। तो ये चीज़ें भी नया ऐड हुआ है जो कि पहले आपको देखने को नहीं मिलता था। तो नोटपैड यूजर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा ये यूजफुल होने वाला है। सो बस, thanks for watching, bye bye.